नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Chandni, welcome to Hit TV Indian Health. बच्चों में Dengue के लक्षण नजर आने पर क्या करना चाहिए? मानसून में Dengue, मलेरिया और चिकनगुनिया जैसी बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है। इस मौसम में बैक्टीरियल और वायरल संक्रमण को साथ ही मच्छर जनित कई रोगों की शिकायत आने लगती है। Dengue इनमें से एक गंभीर बीमारी है, जिसके कारण लगभग हर अस्पताल में मरीजों की भारी भीड़ देखने को मिलती है। Dengue एक जानलेवा बीमारी बन सकती है। ऐसे में Dengue से बचाव के साथ ही समय पर Dengue के लक्षणों को पहचान कर इलाज की सलाह दी जाती है। वैसे तो Dengue किसी भी उम्र के लोगों को हो सकता है, लेकिन बच्चों में इस बीमारी का असर तेजी से होता है। Dengue में प्लेटलेट्स लगातार कम होने लगते हैं, जिससे बीमारी जानलेवा बन जाती है। आमतौर पर Dengue के लक्षण दो से सात दिनों तक रहते हैं। बच्चे अक्सर घर से बाहर खेलते निकलते हैं, पार्क आदि में घास में घूमते हैं। ऐसे में बच्चे आसानी से Dengue की चपेट में आ सकते हैं। Dengue मच्छर के काटने से होने वाली बीमारी है। Dengue की बीमारी एडीएस मच्छर के काटने से होती है। जब यह वायरस किसी व्यक्ति के शरीर में चला जाता है तो उसे Dengue बुखार हो सकता है। Dengue बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी हो जाता है। इन दिनों नोएडा और गाजियाबाद जैसे शहरों में Dengue तेजी से अपने पांव पसार रहा है। Dengue होने पर तेज बुखार आता है। Dengue का बुखार अक्सर 104 डिग्री फ़ारेनहाइट तक बढ़ सकता है। Dengue होने पर थकान और कमजोरी भी महसूस होती है। कुछ मामलों में Dengue होने पर बच्चों को सांस लेने में तकलीफ और छाती में सूजन महसूस हो सकती है। सिर दर्द भी Dengue का एक लक्षण है। Dengue में बच्चों को दस्त की समस्या भी हो जाती है। पिछले एक महीने में Dengue के मामले तेजी से बढ़े हैं। बच्चों की बात करें तो दिन में चार से पांच Dengue बुखार की शिकायत लिए मरीज ओपीडी में आते हैं। कई बार Dengue की पहचान मुश्किल हो जाती है और इलाज में देरी के कारण बच्चे की स्थिति गंभीर हो जाती है। इससे बचने के लिए Dengue के लक्षण नजर आती है। माता पिता बच्चों को लेकर हॉस्पिटल जाए और डॉक्टर की सलाह के मुताबिक इलाज कराए। इस लेख में आगे हम जानेंगे कि अगर बच्चों को Dengue हो जाए तो किन स्टेप्स को फॉलो करना चाहिए। बच्चों में Dengue के लक्षण। बच्चों में Dengue के लक्षण बड़े की तुलना में हल्के होते हैं। शिशुओं और बच्चों में वायरल फ्लू की तरह ही Dengue के लक्षण दिखाई देते हैं। बच्चों को बुखार आ सकता है जो एक सप्ताह रह सकता है। Dengue के कारण बच्चों में चिड़चिड़ापन, सुस्ती, मसूड़ों या नाक से खून आना, त्वचा पर चकत्ते पड़ना और एक दिन में तीन से अधिक बार उल्टी हो सकती है। Dengue में बच्चों को थोड़ी थोड़ी देर पर तेज बुखार आ सकता है। बड़े बच्चों की आंखों में दर्द, मांसपेशियों में दर्द, जोड़ों में दर्द और तेज सिर दर्द की शिकायत हो सकती है। Dengue की जांच कराएं।
बच्चों में Dengue के लक्षण नजर आ रहे हैं तो सबसे पहले उसे डॉक्टर के पास लेकर जाए। Dengue की पुष्टि के लिए डॉक्टर N S one antigen test करते हैं। यह टेस्ट Dengue के प्रमुख प्रोटीन को पकड़ने के लिए किया जाता है। इसके अलावा डॉक्टर आरएनआई टेस्ट भी करते हैं। इससे रक्त या प्लेटलेट की तलाश की जाती है। बच्चों को डिहाइड्रेशन से बचाए। अगर आपके बच्चों को Dengue हो गया तो उसे डिहाइड्रेशन से बचाए। बच्चों को समय समय पर पानी का सेवन कराए। इसके अलावा नींबू पानी, कोकोनट वाटर, सब्जियां के रस और सूप भी पिला सकते हैं। डॉक्टर सलमान ने बताया कि बच्चों में Dengue की समस्या को हल्के में नहीं लेना चाहिए। कुछ गंभीर मामलों में रक्तस्राव को कारण बच्चे सदम में जा सकते हैं, इसलिए बच्चों के खान पान पर ध्यान दें। पैरासिटामोल ना खिलाएं। बच्चों को Dengue होने पर आप उसे डॉक्टर की सलाह पर पैरासिटामोल दे सकते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर की जांच कराए बच्चों को पैरासिटामोल ना दे। Dengue बुखार को कम करने के लिए बच्चों के लिए सिर पर ठंडे पानी की पट्टी रख सकते हैं। इसके अलावा बच्चों को ज्यादा से ज्यादा आराम करने दें। बच्चा जितना आराम करेगा उतना जल्दी रिकवर कर पाएंगे। बच्चे की इम्यूनिटी मजबूत बनाए। बच्चे जल्दी बीमारी की चपेट में आ जाते हैं क्योंकि उनकी इम्यूनिटी कमजोर होती है। कमजोर इम्यूनिटी के कारण भी बच्चों को Dengue हो सकता है। अगर आपके बच्चों को Dengue हो गया है तो उसकी कमजोर इम्यूनिटी को मजबूत बनाने का प्रयास करें। बच्चों को विटामिन सी युक्त चीजों का सेवन कराएं, जैसे संतरा, नींबू, शिमला मिर्च, टमाटर, गोभी और बेरीज आदि। Dengue से बचाव के उपाय। बच्चों को Dengue से बचाने के लिए बारिश के मौसम में घर से बाहर ना निकालें। मानसून में बच्चों को पूरी बाजू के कपड़े पहनाएं। घर की साफ सफाई रखें। मच्छर मरने वाली दवा का इस्तेमाल करें। शाम को खिड़की दरवाजे बंद रखें। घर में पानी जमा करने ना रखें, उससे मच्छर आते हैं। धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले health tips के साथ।